नमस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं महत्पों संगटनों के बारे में तो इसमें हम लोगों ने लाश्ट लेक्चर में बात की थी United Nations Economic Socials Commission for Asia and Pacific के बारे में ठीक है आज हम बात करेंगे International Organization for Migration के बारे में इसकी स्थापना की बात करें हम लोग तो इसकी स्थापना हुई hm में इसका मुख्याला रहें जैनेवा सुईजाला में इसमें सदस देशों की बात करें तो 173 है भारत रहें है इसकी स्थापना हुई पार है और IMO की सदस है 173 इसमें भारत भी आपका सामिल है परवेक्चक देश है इसमें 8 सामिल हैं परवेक्चक देश सहयुक्त राष्ट से सम्मध संस्था है आपकी IOM ठीक प्रोवसन के छेत में एक अंतर सरकारी संस्था भी है IOM International Organization Migration के बारे में बात करने तो इसके उद्देशों को देखें तो विवस्थित और मानवी है धंग से प्रोवसन सुनिश्चित करना और प्रोवसन के मुद्दे पर अंतराष्टिय सहयों को प्रोवसाहिन देना इसके मुख उद्देशों में सामिल है प्रोवसन की समस्या कब्योहारिक समाधन खोजना प्रोवसित लोगों को मानवीय सहयता पिदान करना रिपूजी इन में सामिल है बिश्थाफित लोग इसमें सामिल है आपके कारित के प्रोवसन और विकास प्र प्रवसन को आसान बनाना और वसन का नेमन करना बलपूबक हुए विस्थापन की चित में कारी करना इसके पिर्मुक्र कारें गिलोबल कॉम्पेक्ट फोर माइग्रेशन सतद्विकास लक्ष 10.7 के साथ उद्देशों के साथ समाई जे थे निवार्ग गोष्णा के एनेक्स सेकेंड में बाइड़े थे अंतराष्टी ये प्रवसन के लिए सेफ्ट राष्ट के तहित बना पहला अंतरसारकारी बैस्विक समझोता है एक गैरवाद दिकारी समझोता जो राष्टों की समप्रभूता को सुनिश्चित करता है राष्टों के अधिकारों को सुनिश्चित करता है फ्रवसन के समख्च चुनोतियों को समाधान भी करता है ये आपकी एक रिपोर्ट भी जारी करता है कौन सी रिपोर्ट World Migration Report क्या करता है पूछ लेगा आप से World Migration Report कौन जारी करता है तो आपको बता देना है International Organization for Migration यह था आपका IOM ठीक है आँगे हम लोग बात करेंगे Interpol की बारे में किसके? Interpol की बारे में ठीक है